So hello friends, welcome back to another video, दोस्तो आज है बुद्धवार, आज है बैंक निप्टी की weekly expiry and आज market gap down open हुए, gap down open होने की बाद market ने दो तिन candle में downside की तरफ फाल किया and उसके बाद में market एक parallel channel में upside की तरफ जाने लगी, यहाँ पे जब market ने parallel channel का breakout, red candle की closing support सा हमारा 45-350 उसके नीचे हुए तो वहाँ पे हमने अपनी put side की entry का plan किया and target यहाँ पे रखा हमने अपना 45-150 सका, तो मैंने अपना trade पंचप कर दिया और जेखते हैं इस trade में हमारा profit होता है यह loss होता है इस trade में मुझे 300 तका loss देखने को मिला है तो मैं state से exit कर रहा हूं and अपर आपको दिखा रहा हूं कि index में किस तरीके से market ने behavior किया है यहाँ पर market ने red candle की closing दी और उसके बार में market ने दो red candle बनाया और नीचे से second red candle में rejection आया और मार्केट ने upside की तरह मुझ दिया market आज gap down open है तो बहुत से लोगों ने put side का ही plan किया होगा and यहाँ पर मैंने उस time पर put side का कोई plan ने किया मार्केट ने जिब यहाँ पर parallel channel का breakout दिया और support को भी breakout करके नीचे market जिब क्लोजी केंडल तभी मैंने अपने entry की market सुवे से एक parallel channel में bullish trend में चल लगी है तो यहाँ पर मैंने अपना trade तो exit कर दिया है लेकिन मेरा अब हैसल हिट नहीं हुआ